Hello friends, welcome back to pretty corner.
और आज हम लोग बात करेंगे bidaklekiMala के बारे में कि हम इसे क्यों बनाते हैं, किस लिए हम इन्हें पूजन के टाइम पे लेके जाते हैं और कौन सी माला आपको आ, क्या कहते हैं बासोड़े के लिए रखनी है, पूरी डिटेल में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले
और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा।
तो ये देखिए मेरे बिड़कले सूख के तैयार हो चुके हैं और इन्हें किस तरह से बनाना है और क्या-क्या बनाना है उसके लिए मैंने वीडियो बना रखी है पहले ही, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगी, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए ये बिल्कुल सूख के तैयार हो चुके हैं। मैंने यहाँ पे पांच चक्री बनाई है, एक पान का पत्ता बनाया है, नारियल बनाया है, ये चांद है, ये मेरा सूरज है और क्या कहते हैं मैंने यहाँ पे कंघी बनाई है और ये देखिए पट्टा बनाया है माता रानी के लिए और खिलौने होते हैं जो उनके, ये देखिए कंघी है। और ये देखिए ये माता होली माता बनाई है मैंने, इसी की हम पूजा करेंगे और रखेंगे इसे, माला में पिरोएंगे भी। और ये देखिए ये इस तरह से चक्री हैं जो मैंने बताया पहले आपको, पांच बनाई हैं। और ये जो टब में आप देख रहे हैं बहुत सारे ये बिड़कले हैं छोटे छोटे, जिसे हम मोतियों की तरह माला में पिरोएंगे। तो ये देखिए सब सूख गए हैं। अब मैं आपको बता देती हूँ टोटल माला जो है आपको बनानी है पाँच, सात, नौ या ग्यारह। और इनमें से ये देखिए इस तरह से, देखिए आप ध्यान से बनाते टाइम दोनों साइड होल कीजिएगा। कईयों में जैसे होल अगर हम नहीं करते ना अच्छे से तो देखिए वो बंद रह जाता है, माला पिरने में फिर ना दिक्कत आती है और बहुत टाइट हो जाता है तो वो नहीं टूटता है। तो आपको ऐसे नहीं बनाने, आपको देखिए ये देखिए जैसे ये एक तरफ तो होल है और एक तरफ से देखिए बंद पड़ा है होल, तो इस तरह से आपको नहीं बनाने हैं। मेरी वीडियो देख लीजिएगा आप, जिसमें मैंने बिड़कले बनाने बताए हैं, तो आप भी उसी तरह बनाइएगा, मैं लिंक दे दूंगी। ये देखिए इस तरह बनाने आपको दोनों तरफ बड़ा सा होल करना है ताकि ईजीली आप पिरो सकें माला को। और ये देखिए इस तरह से जेवड़ी आती है रस्सी, ये लेनी है आपको इन्हें पिरोने के लिए। तो ये देखिए मैं यहाँ पे पिरो लेती हूँ। और जब आप ये मोती पिरोएंगे ना तो आपको ये सात, नौ, ग्यारह इस हिसाब से रखने हैं। ये देखिए बीच में मैंने यहाँ होली माता डाल दी है और ये देखिए इस तरह से पिरो के गांठ लगा लीजिएगा। इसी तरह से मैं अपनी सारी मालाओं को पिरो लूँगी। ये देखिए इस तरह से बना लिया और हम अब इन्हीं की पूजा करेंगे उस दिन। और ये देखिए मेरी सारी माला बनके तैयार है। मैंने यहाँ पे टोटल सात माला बनाई है। ये देखिए ये तो होली माता की हो गई, इन ये रखेंगे और इन्हीं को तिलक वगैरह करेंगे। तो ये एक होली माता की हो गई हमारी। और ये देखिए ये जो मैंने ढाल बनाई थी उसमें से दो तो मैंने चक्रियाँ, जो चक्रियाँ बनाई थी उसमें से दो तो मैंने ये इसमें लगा दी हैं और बीच में लगा दिया पान का पत्ता। ये भी हम होली वाले दिन लेके जाएंगे। और साइडों में मैंने ग्यारह ग्यारह ये गोल गोल से मोती पिरो दिए हैं दोनों में, सब में ग्यारह ग्यारह ही पिरोए हैं मैंने। ये नारियल है हमारा।
और ये पांच जो है छोटे छोटे से डाल के आपको ये ज़रूर बनानी है। और ये माला जो आप बनाते हैं पांच की, इसको आपको साथ लेके नहीं जाना होता। इस माला को आपको आपके घर की जो सबसे ऊपर की छत है उस पर फेंकना है होली वाले दिन। सबके ऊपर से वार के, जितने भी घर में मतलब बच्चे हों लड़के हों, इसको वार के और उसके आपको सबसे ऊपर वाली छत पे फेंकना है। और ये बिड़कले बनाए जाते हैं भाइयों की नज़र, घर में जितने भी जेंट्स वगैरह होते हैं उनकी नज़र को दूर करने के लिए। तो ये देखिए ये बना दी मैंने चक्री। तो एक माला ये है चक्री की और दो मैंने उसमें लगा दी थी, ये बड़ी चक्री थी। तो तीन हम चक्री ले जाएंगे होली वाले दिन और दो चक्री की माला को हम छोड़ देंगे बासोड़े के लिए। ये देखिए, और ये मैंने जितने भी खिलौने थे ना माता रानी के, कंघी, पिड्ढा वगैरह, ये एक में ही पिरो सकते हैं आप। अगर आपके यहाँ पे और भी बनते हैं तो वो भी आप एक में ही पिरो दें। तो ये देखिए इस तरह से एक में ही मैं सारे खिलौने वगैरह पिरो देती हूँ इस तरीके से। और ये माला इसलिए बनती है ताकि हमारे जो भाई बंधु हैं उन्हें नज़र ना लगे और होलिका की नज़र में वो सब धा हो जाएँ, मतलब कि जल जाए। ये देखिए एक में मैंने ये चांद और सूरज दोनों डाल दिए हैं और ये ऊपर की तरफ लगाते हैं माला में, चांद और सूरज को हमेशा ऊपर की तरफ लगाते हैं। तो ये मैंने चांद और सूरज बना दिए हैं, ये देखिए एक साथ पिरो दिए हैं। इस तरह से पांच माला तो हम होली वाले दिन लेके जाएंगे, छोटी होली जो पूजने वाली होती है उस दिन, और दो माला हम रख देंगे बासोड़े के लिए। ये देखिए दो ये मैंने चक्री वाली रख दी है बासोड़े के लिए, तो ये हम बासोड़े वाले दिन लेके जाएंगे। और क्योंकि ये मैंने आपको जैसे कि बताया है कि पहले के ज़माने में ना जो ये बनाते थे ताकि हमारे घर परिवार को नज़र से बचाया जा सके, साथ ही साथ जो होलिका होती है बोलते हैं बड़ी से बड़ी होली बनाने के लिए लोग ज़्यादा से ज़्यादा माला चढ़ाते थे, तो ये उसलिए भी होती है। आजकल तो लोग घर में कम बनाते हैं, लेकिन कई कई जगह पे आप देखेंगे तो ये बाज़ारों में बिकती भी हैं, इन्हें ख़रीदा भी जाता है, जहाँ होता है गोबर तो वो लोग बेचते भी हैं। तो अगर आप सर्च करेंगे तो आपको आपके आसपास मिल जाएगी और ये बहुत ज़रूरी होती है पूजा के लिए। तो ये देखिए ये मैं होली वाले दिन लेके जाऊंगी और बाकी की दो बासोड़े। और ये जो पांच वाले जैसा कि मैंने आपको बताया बहुत ज़रूरी है ये भी, इससे जो है बरकत रहती है घर में, बहुत अच्छी रहती है ये। ये आपको अपने घर की सबसे ऊंची वाली छत पे फेंक के जाना है, किसी लड़के के हाथ से ही फिंकवाइएगा। अगर छोटा बच्चा है तो आप हेल्प कर सकते हैं, लेकिन हो सके तो किसी लड़के के हाथ से जितना ऊंचा हो सके उतना फेंकवाइएगा इसको। तो देखिए इस तरह से मैंने तो शुरू कर दी है अपनी होली की तैयारियां। आपके यहाँ पे कैसे मनाते हैं प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर बताइएगा। आपके यहाँ पे भी इसी तरह से करते हैं ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें।